नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel education for Bharat में। और वो चैनल जो आपको एजुकेशन और साइबर फ्रॉड से किसी भी तरीके का कोई स्कैम फ्रॉड चल रहा है उससे पहले ही अवेयर करने की कोशिश करता है, आपको सही और एकदम सटीक जानकारी देकर कि आप लोग भाई समझ जाएं समय रहते हुए, वरना आपके साथ बहुत कुछ बुरा होने वाला है, क्योंकि लोग लगे हुए हैं बुरा करने के लिए। अब समझना नहीं समझना ये आपकी जिम्मेवारी है। आज मैं उन लोगों को जवाब देने के लिए इस वीडियो में आया हूं जो हमारे वीडियो के कमेंट सेक्शन में मुख्यतः जो एजुकेशनल वीडियो है उनकी बात कर रहा हूं मैं, यानी कि बैकडेटेड डिग्री के लिए हम जो लगातार आपको अवेयर कर रहे हैं, बता रहे हैं कि बैकडेटेड डिग्रियां क्या है। हम लगातार ऐसे लोगों के पीछे लगे हुए हैं जो आपको फर्जी डिग्रियां बेच रहे हैं। उन लोगों के बारे में जो हम जानकारी देते हैं तो वहां पर ऐसे लोग बहुत हैं जो रोज ये नए नए कमेंट्स देते हैं कि साहब आप गलत हो, आप झूठ बोल रहे हो, तुम खुद ऐसा बिजनेस कर रहे हो। उन्हीं लोगों के लिए मैं ये वीडियो लेकर आया हूं। इस वीडियो को ध्यान से देखना, आपको पता लगने वाला है कि मैं सही बोल रहा हूं या फिर झूठ। अभी हाल ही में राजस्थान में एक वैकेंसी आई थी, pti भर्ती वैकेंसी, और pti भर्ती वैकेंसी के लिए ग्रेजुएशन प्लस बीपीएड के कोर्सेज होते हैं। बीपीएड जो एनसीटीई से अप्रूवल जो यूनिवर्सिटियां हैं वहां से कर सकते हैं, या फिर एफिलिएटेड जो कॉलेज है गवर्नमेंट के वहां से आप कर सकते हैं। हम आपको बार बार चिल्ला चिल्ला कर बताते हैं कि आपको यूनिवर्सिटी का जब भी एडमिशन आप कराने जाएं तो आपको सबसे पहले ये करना है कि यूनिवर्सिटी कैंपस में जाएं, दूसरा उसके अप्रूवल्स चेक करें कि उसके पास है भी या नहीं है। अप्रूवल चेक करना कोई ज़्यादा बड़ा कठिन कार्य नहीं है। उसके लिए यूजीसी की साइट पे जाना है, यूजीसी की साइट पे जिस राज्य की यूनिवर्सिटी है उस राज्य में जाना है। उस राज्य में जब जाओगे तो यूनिवर्सिटी की लिस्ट आई जाएगी। वहां पर यूनिवर्सिटी के जब नाम आपको दिख रहा है क्लिक कर देना, खुल जाएगा सब कुछ। अब भाई ज्यादा कठिन काम नहीं है, सारी चीजें आपको कोई कर करके नहीं दिखाएगा, क्योंकि कैरियर आपका है, भविष्य आपको बनाना है भाई। आपको कौन व्यक्ति क्यों बताएगा? हम आपको जानकारी दे देते हैं, इसका मतलब यह नहीं है कि आपको एक एक चीज आपके घर जाके बताएं। भाई आपको खुद को भी तो सारी चीजें सर्च करनी चाहिए ना। जैसा कि हम बताते हैं कि बैक डेटेड डिग्री फर्जी होती है, लेकिन जिस आदमी को बैक डेट ही चाहिए वो तो लेगा ना, क्योंकि हमारे पास तो बहुत सारे फोन आते हैं, हम उन्हें आधा आधा घंटा समझाते हैं भाई मत लीजिए। जैसे वो मेरे सगे मौसी का लड़का हो फिर भी उसको बहुत अच्छे से समझाता हूं मत लो भाई मत लो, लेकिन जो लेने वाला है ना वो फोन कट करके कहेगा लूंगा, एक घंटे दिमाग खाएगा और फिर कहेगा लूंगा। तो उन्हीं लोगों के लिए मैं बता रहा हूं कि जो राजस्थान की वैकेंसी थी उस वैकेंसी में अभी एग्जाम हो चुके थे और अभी रिजल्ट आना है, तो रिजल्ट उसका जल्दी आने वाला है, आ जाएगा या फिर हो सकता है आ गया हो एक दो दिन में, क्योंकि ये न्यूज़ जो है मेरे पास सात दिन पहले की ही तैयार की हुई है, ये वीडियो पहले का बनाया हुआ है, लेकिन ये अपलोड हो सकता है दो चार दिन लेट हो। तो जो वैकेंसी थी उस वैकेंसी में रिजल्ट नहीं आया है और उस रिजल्ट नहीं आने से पहले ही बोर्ड ने क्या कहा है उसके बारे में मैं आपको पहले कटिंग दिखा देता हूं, फिर आपको खोल के बताता हूं कि क्या है। ये जो देख रहे हैं स्क्रीन पर, ये देख लीजिए कि वैकेंसी जारी जो हुई थी उसमें एग्जाम अभी हुए हैं और जिन स्टूडेंट्स ने डॉक्यूमेंट सिर्फ फॉर्म भरते टाइम अपलोड किए उन्हीं से पता लगा लिया 300 स्टूडेंट तो फर्जी हो चुके हैं। 300 ऐसे स्टूडेंटों को चिन्हित कर लिया गया है जिनके दस्तावेज फर्जी हैं। अब आप ये समझेंगे कि सर ये सरकार है या फिर ये जो बोर्ड है जिन्होंने ये चेक किया है, क्या वो जादूगर है? अब आप यही सोच रहे होंगे कि भाई उन्होंने, आपने अभी कोई दस्तावेज पेश थोड़ी की है वहां पे, आपने तो फॉर्म भरते वक्त लगाए थे, उन्होंने देख लिया कि ये, ये फर्जी है, 300 लोगों को कंफर्म पता कर लिया है। तो ये जो वेरिफिकेशन जो आप रोज कहते हैं ना कि वेरिफिकेशन वेरिफिकेशन, साहब मैं बीए कर लूं क्या, उससे एमए कर लूं क्या, एमए करने से तो मेरी डिग्री वैलिड हो जाएगी। तो सोच लो, जब आपके फॉर्म से यूनिवर्सिटी के नाम से ये पता लगा लिया कि कौन कौन सी डिग्रियां फर्जी है, कौन कौन सी सही है, 300 बच्चों को चिन्हित किया है, तो उनको कोई सपने तो आए नहीं बोर्ड्स को कि भाई ये ये फर्जी हैं, आप सपने में दिख गए, उनके कुछ तो प्रूफ उनको मिले होंगे ना। अब आपको मैं बता दूं कि यूनिवर्सिटियां फर्जीवाड़ा जो कर रही है, कई कई जगह मैंने ऐसा देखा है कि कई ऐसे संस्थान का नाम लिखकर मार्कशीटें मिल रही है। अभी हाल ही में हमारे पास एक गोरखपुर का एक संस्थान है, उस संस्थान की एक बच्चे की डिग्री हमारे पास आई। उस बच्चे ने जब वहां पर एडमिशन लिया था तब हमसे उसकी बात हुई थी और उसने हमसे पूछा था और हमने उस संस्थान को उसी वक्त देख लिया था और उसको साफ मना कर दिया था कि ये कोई शैक्षणिक संस्थान नहीं है, ये एक कंपनी रजिस्टर्ड हुई है प्राइवेट कंपनी एक्ट के तहत और 2023 में ही इसको रजिस्ट्रेशन कराया है इस कंपनी का। तो भाई आप इस संस्था से मत लेना, ये कोई एजुकेशन की संस्था नहीं है। लेकिन वहां अबाउट में जरूर लिखा हुआ था कि हम आपको ये ये फलाना फलाना एजुकेशन वेजुकेशन ढिमका फलाना, और साहब वो बच्चा नहीं माना और उसने उसको डिग्री को ले लिया, यानी कि वो बीबीए की डिग्री है। लेने के बाद साहब अब वो मुझे ही कह रहा है सर वेरीफाई करा दो, और जब संस्था ही नहीं है तो वेरीफाई कहाँ कराऊं। मैंने उसको खूब समझा दिया कि कहीं कोई रजिस्टर्ड संस्था नहीं है, फर्जी है, 100% बोल दिया है, अब भाई कंप्लेंट करा दो ज़्यादा बढ़िया रहोगे, लेकिन नहीं माना। मैंने ढूंढ ढांड के वहां से उस व्यक्ति का पर्सनल एड्रेस लिया, एड्रेस पर एक आरटीआई लगाया। अभी देखिए कि जो आरटीआई लगाया गया उनके कंपनी के एड्रेस पे, क्योंकि वेबसाइट पर तो कोई एड्रेस है ही नहीं, नंबर नंबर है, और जब एड्रेस पर आरटीआई लगाया गया तो वहां पर आरटीआई के लेटर पे क्या लिख के आया आपको बताऊं, वहां पे लिख के आया कि इस तरीके का यहां पर कोई कंपनी या संस्थान है ही नहीं। अब वो कंपनी कहां से चल रही है? मोबाइल से चल रही है साहब, वेबसाइट से चल रही है, उसका रजिस्टर्ड ऑफिस आपको नहीं मिलेगा। ये रियलिटी है और ऐसा एक बार नहीं बहुत सारे लोगों के साथ हो रहा है। ऐसे आंध्र प्रदेश की साइड से मेरे पास ऐसे कई मामले आए जिनमें मैंने देखा कि वो संस्थान रजिस्टर्ड नहीं है और वो साइड में कोचिंग इंस्टीट्यूट चलाकर बच्चों को करा रहे हैं कोर्स। किसी को पॉलिटेक्निकल डिप्लोमा दे रहे हैं, किसी को बीबीए दे रहे हैं, किसी को बीकॉम दे रहे हैं, एमबीए दे रहे हैं, तो यार वो फर्जी नहीं होंगे तो क्या होंगे। अब जो ये घटना है या फिर जो ये खबर जो सामने आई, इस खबर में दो आधार मेन रूप से बोर्ड्स के पास आए या जो एग्जामिनेशन जो कराया है जिस संस्था ने उसके सामने आए और उसी से ये सारी चीज़ें क्लियर हुई। एक मामला उनके सामने आया कि एक बच्चा है जो हर वैकेंसी में फॉर्म अप्लाई करता है, बोर्ड की जितनी भी वैकेंसी आई है उसमें सब में फॉर्म अप्लाई किए हैं और वो हर बार नई कोई ना कोई डिग्री लेकर आ जाता है। तो अब सरकार ये चाह रही है या बोर्ड ये जानना चाह रहा है कि इस बच्चे ने क्वालिफिकेशन आखिर ये कैसे की है। अभी साहब जैसे ग्रेजुएशन के रिलेटेड वैकेंसी आई तो ग्रेजुएशन की डिग्री उसके पास है। अभी साहब बीपीएड के रिलेटेड आ गई तो बीपीएड की डिग्री आ गई साहब। अभी मैथमेटिक की आई तो मैथमेटिक की डिग्री है, कोई डिप्लोमा की आई तो डिप्लोमा की भी डिग्री है। एक ही बच्चे के पास ये बार बार मिल रही है, तो यानी कि सीधी सी बात है यार, हर महीने बच्चा नया ले रहा है कि कैसे तैसे करके एक बार नौकरी लग जाऊं। अब ऐसी नौकरी लगने से कोई फायदा भी नहीं होने वाला है, क्योंकि नौकरी लगने के थोड़े दिन बाद उसको घर आना है। ये बात सही है मेरे दोस्तों, मैं आपको बिल्कुल झूठ नहीं बोलता हूं। आप ये सोचते होंगे कि मैं ये चीज़ें करता हूं इसलिए मुझे व्यूज़ आते हैं, तो आप देख लीजिए हमारे चैनल पर ज़्यादा व्यूज़ नहीं आते। जिन लोगों को ज़रूरत होती है हमारे वीडियो देखने की वही लोग देखते हैं। अब एक आधार तो ये रहा, दूसरा आधार ये रहा कि कई यूनिवर्सिटियां ऐसी हैं जिन यूनिवर्सिटियों के पास अप्रूवल ही नहीं था, डिग्रियां आ गई, और इनमें छह यूनिवर्सिटियों को बोर्ड ने चिन्हित भी कर लिया है, देख लिया है कि इन छह बोर्ड की साथ सबसे ज्यादा डिग्रियां लगी है। मैं आपको बोलता हूं नहीं हमेशा कि सीटों पर डिपेंड रहती है यूनिवर्सिटी, आप जो डिग्री ले रहे हैं उसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट जो भूमिका है सीटों की है मेरे भाई। ऐसा ना हो कि किसी वैकेंसी में आपके साथ के बच्चों की डिग्रियां लग जाए और डिग्रियां इतनी लग जाए कि पता लगे कि सीटें साठ थी और डिग्रियां लगी तीन सौ, क्योंकि जो देने वाला है वो इस चीज को नहीं देख रहा है। आप लेने वाले हो, ले रहे हो दबा के। 2023 के अंदर पता लगा कि 2023 में इसी यूनिवर्सिटी से 300 बच्चों ने पास किया और उन 300 बच्चों ने एक वैकेंसी में फॉर्म लगा दिया, और उस वैकेंसी में जिसमें फॉर्म लगा है उसके बोर्ड के सामने आ गई कि यार एक ही साल में 300 बच्चे, यूनिवर्सिटी को साला अप्रूवल तो हमने सिर्फ 60 बच्चों का दिया था। फंस जाओगे, और इसी तरीके से फंस रहे हैं। राजस्थान में जो वैकेंसी थी इसमें छह यूनिवर्सिटियां ऐसी, उन्हें अभी चिन्हित कर लिया है, अभी ज्यादातर नाम नहीं आए, लेकिन एक न्यूज़पेपर के माध्यम से ये सूचना मिली है कि उत्तर प्रदेश के js university का सर्वाधिक डिग्री उसमें शामिल है, ऐसा नाम आ रहा है। अभी देखो जांच होगी, पता लगेगा कि js university ने वो डिग्रियां दी है या नहीं दी है। अब वो सेटलमेंट वेटलमेंट होके अगर ये मामला खत्म हो जाए तो अलग बात है, लेकिन ये कंफर्म है कि जिन बच्चों के डिग्रियों पर जो सवाल उठ गए हैं, क्वेश्चन मार्क जो चिन्ह लग गया है, वो तो भाई साहब फ्री अब पांच साल राजस्थान में वैकेंसी नहीं देख सकते। दोस्तों, मैं आपको हमेशा इसलिए आपको बार बार आग्रह करता हूं, मेरा कुछ नहीं जाता है इसमें, लेकिन मैं आपको इसलिए समझाता हूं कि ये एक दुनिया का सबसे बड़ा फ्रॉड होने वाला है। जिस दिन ये खुलेगा, आज मेरे वीडियो को देखकर हो सकता है लोगों को नहीं लग रहा है कि यार ये तो ऐसे ही बकता है, ऐसे ही बोलता रहता है, लेकिन मैं बोल रहा हूं रियली कि जिस दिन इस स्कैम का पर्दाफाश होगा ना, उस दिन ये दुनिया का सबसे बड़ा स्कैम होगा, क्योंकि हर गरीब से गरीब माँ बाप का बच्चा पैसा खर्च कर देता है अपने कैरियर के लिए, और उन पैसों का गलत इस्तेमाल हो रहा है इस स्कैम में। मैं बार बार ये वीडियो इसलिए बना रहा हूं, मैं हर सरकार से रिक्वेस्ट करता हूं इस वीडियो के माध्यम से कि अगर ये पूर्णतः जांच की जाए, इन यूनिवर्सिटियों को भी जांच करो ना, स्टूडेंटों की छो आप बात हर बार करते हो, यूनिवर्सिटियों तक भी पहुंचा करो, ताकि पता तो लगे कि ये सारा खेल चल कहां से रहा है। दोस्तों, इस तरीके का अगर आपको कोई डिग्री आसानी से मिल रही है, आप बैक डेटेड डिग्री लेने वाले हो, अगर आप बैक डेटेड डिग्री ले, ले चुके हो तो आपको ये समझना है कि जब तक वो वेरीफाई ना हो जाए तब तक उसका इस्तेमाल नहीं करना है। अगर लेने वाले हो तो आप ये दिमाग से आज ही निकाल दो। रेगुलर बहुत सारी यूनिवर्सिटियां हैं, आप एडमिशन करा सकते हो। अगर आप एडमिशन के बारे में जानना चाहते हो, आप यूनिवर्सिटी के बारे में जानना चाहते हो, आप अबाउट में जाकर हमारी डिटेल्स ले सकते हो, आप हमारे फ़ोन नंबर ले सकते हो, आप हमसे बात कर सकते हो और आप यूनिवर्सिटी के बारे में जान सकते हो कि किस यूनिवर्सिटी में एडमिशन कराएं, किस में ना कराएं। दोस्तों, अगर आज की जानकारी आपको, दोस्तों ये जानकारी आज आप, दोस्तों आज की ये जानकारी आपको कैसी लगी इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में बताना, और अगर पहली बार इस चैनल को देख रहे हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी करना। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए किसी टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।